ओम, एक 96 कोर मॉन्स्टर प्रोसेसर जो इंडिया का CDAC बना रहा है, जो इस साल या अगले साल रेडी होगा टीएसएमसी के 5 नैनोमीटर नोड के ऊपर। पर क्यों? आज इंडिया का फास्टेस्ट supercomputer है परम सिद्धि, जो करीब 4.6 पेटाफ्लॉप्स ऑफ परफॉर्मेंस रखता है। उसका वर्ल्ड वाइड रैंक आता है 111, जो मतलब हम टॉप 100 में भी नहीं आते। पर एक और चीज कंसर्निंग है कि अगर हम पूरे देश की कैपेसिटी ले, स्पेशली CDAC कंप्यूटर्स की, तो एग्रीगेट आता है 64 पेटाफ्लॉप बस। पर CDAC एक कंप्यूटर पे काम कर रहा है जिसका नाम है Param Shankh. ये होगा 1000 पेटाफ्लॉप्स या 1 एक्साफ्लॉप। ये अकेला कंप्यूटर 10 या 15 गुना ज्यादा पावरफुल होगा देश के सब सुपर कंप्यूटर्स को कंबाइन किए तो, मतलब बहुत एब्सर्ड परफॉर्मेंस होने वाला है। ऐसे कंप्यूटर को एक बहुत पावरफुल सीपीयू भी लगेगा। तो CDAC प्लान कर रही है कि बेटर है इस स्केल पे बना रहे तो हम खुद का प्रोसेसर या खुद का डिजाइन तो रखें। तो CDAC यानी centre for development of advance computing, आप में से काफी लोग जानते होंगे। बेसिकली वो लोग जो इस देश के सुपर कंप्यूटर्स के साथ बहुत कुछ करते हैं। ये आपने परम वगैरह सुना होगा, परम सुपर कंप्यूटर्स, ये एक प्रोसेसर पे काम कर रहे हैं जिसका नाम है ओम, AUM। ये एक 96 कोर प्रोसेसर है जो आर्म के Neoverse V1 CPU cores के ऊपर बेस्ड है। अब मुझे बताए लोग कमेंट सेक्शन में रश करते हैंगे कि आर्म क्यों, हम खुद का मतलब RISC-V क्यों नहीं कर सकते, RISC-V प्रोसेसर या खुद से स्क्रैच से क्यों नहीं। देखो, coming to RISC-V, CDAC already RISC-V processor के ऊपर काम कर रहा है जो वेगा सीरीज है। उन्होंने ऑलरेडी एक dual core Vega processor develop कर चुके हैं और वो जैसे हम बात कर रहे हैं क्वाड कोर प्रोसेसर के ऊपर काम कर चुके हैं। RISC-V एक रिलेटिवली न्यू आर्किटेक्चर है आईएसए स्पेस में अगर हम देखो तो उसे टाइम लगेगा उस लेवल पे मैच्योर होने। एनीवेज वो बड़ी चीज पे काम कर रहे हैं, मैं एंड पे आऊंगा उनके फ्यूचर के ऊपर। और RISC-V को अगर हम इक्वेशन से निकले तो चॉइस ही क्या बचा उनके पास। एक तो हुआ x86 जो इंटेल या AMD बेस्ड है, उस केस में हमारे हमारे पास ज्यादा कंट्रोल नहीं है, वो जो देंगे वही हमें लेना है। इनफैक्ट अगर आप आज के CDAC के सुपर कंप्यूटर्स देखो तो मोस्टली इंटेल बेस्ड है। परम सिद्धि जो है वो एनवीडिया के एक प्लेटफॉर्म के ऊपर है जो AMD based EPYC cores इस्तेमाल करता है। तो करंटली बेस्ट चॉइस हमारे पास आर्म ही है, क्योंकि इस केस में हम आर्म के आर्म के लाइसेंस के थ्रू हम उनसे कोर्स ले सकते हैं और कोर के आसपास हम अपने चीजें बिल्ड कर सकते हैं। अब वो लेगो की तरह नहीं है, काफी लोगों को लगता है ये लेगो की तरह वो चिप देंगे और हम चिपकाएंगे मदरबोर्ड पे, ऐसे नहीं है। वो चिप डिजाइन देंगे, फिर हमें ही सब कुछ बिल्ड करना है उसके आसपास हमारे माइक्रो प्रोसेसर्स इंटरकनेक्ट से और जो भी आपके सब सिस्टम सिस्टम्स है। देखो ये वही सिचुएशन है वंदे भारत वाली जो कमेंट सेक्शन में चलते हैं। जब भी वंदे भारत का वीडियो देखो लोग बोलते हैं कि आ, क्या फायदा टू वन एटी के एम पी एच का, हमारे ट्रैक्स केपेबल नहीं। अगर सपोज ट्रैक्स को पहले अपग्रेड करते तो लोग रोते कि क्या फायदा ट्रैक्स अपग्रेड करने के बाद हमारा हमारे पास ट्रेन ही नहीं उस लेवल की। मतलब लोगों को रोना है ही, कुछ भी करो। देखो ये black and white approach mind में रख के कुछ फायदा नहीं, नुआंस चाहिए, जो जैसा अवेलेबल है वैसा हमें आगे बढ़ना चाहिए। सेम चीज CDAC कर रही है। CDAC का मुझे बहुत पसंद है, वो आज AMD based, Intel based, Nvidia based सब बिल्ड कर सकती है। फ्यूचर में आर्म और RISC-V बेस्ड भी बिल्ड कर पाएगी, जो बहुत खूबसूरत है। वो एक लेके बैठती नहीं है।
जो ओम है वो स्पेशली और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड इसलिए वो रेगुलर आर्म प्रोसेसर की तरह है ही नहीं। पहले तो ये चिपलेट डिज़ाइन इस्तेमाल करता है, यानी दो नियो नियोवर्स बेस्ड चिपलेट्स है ईच फोर्टी फोर्टी एट cores है हर एक में, और ये दोनों कनेक्टेड है एक हाई स्पीड इंटरकनेक्ट से। अभी आप सोचो इसकी कॉम्प्लेक्सिटी कितनी होगी सॉफ्टवेयर की हार्डवेयर की लिखने की राइट हर चिपलेट के पास खुद का बैंडविड्थ मतलब हाई बैंडविड्थ मेमोरी का एक्सेस है एचबीएम का एक्सेस है प्लस उनके खुद के कैश एक्सेसिबिलिटी है प्लस ये एक सॉकेट के होगा सॉकेट पे होगा जिसको खुद का सेपरेट रैम का एक्सेस भी होगा कॉमन किलर चीज ये है कि CDAC प्लान कर रही है कि एक मदरबोर्ड के ऊपर दो सॉकेट्स जाएंगे, यानी दो चिप्स आएंगे, यानी 96 कोर ईच, तो टोटल 192 cores होंगे हर मदरबोर्ड के ऊपर। और मदरबोर्ड भी इंडिजिनियसली डेवलप्ड होगा, ऑलरेडी इंजन डेवलप कर रहा है CDAC यूज कर रहा है, जो है रुद्रा बेस्ड मदरबोर्ड जो इंटेल बेस्ड सीपीयूज के लिए उन्होंने डेवलप किया है। ओम के लिए रुद्रा थ्री होगा जो अनंता कोड नेम दे रहे हैं वो, उसमें भी दो सॉकेट्स का सपोर्ट होगा और फोर जीपीयूज का सपोर्ट होगा। ये जीपीयूज वाला पार्ट पे आगे आएंगे। लोगों को लगता है कि सुपर कंप्यूटर्स होते हैं एक बड़ा, मतलब एक सीपीयू होगा और बहुत सारे, मतलब जो भी होगा, वैसे नहीं होते। जब मैंने कहा एक मदरबोर्ड पर दो और चार सीपीयू है, वो मिला के एक रैक बनता है। सुपर कंप्यूटर फाइनली एक बहुत सारे रैक्स का कनेक्शन है, कलेक्शन है। ये रैक्स एक दूसरे को हाई स्पीड इंटरकनेक्ट से कनेक्टेड होंगे ताकि वो एक दूसरे से कम्युनिकेट कर पाए और सिंक में रहे। इस केस में इंटरकनेक्ट भी CDAC ने खुद डेवलप किया है, उनका त्रिनेत्रा जो इंटरकनेक्ट है, दो है इनके पास, हंड्रेड जीबी पर सेकेंड और टू हंड्रेड जीबी पर सेकेंड। मुझे नहीं पता ये ओम के लिए इनफ होगा या ये बेटर वाला डेवलप कर रहे हैं, जो भी है। ये रैक्स इधर एयर कूल्ड होते हैं, liquid कूल्ड होते हैं, यूजुअली एयर कूल्ड होते हैं। एनीवे CDAC एक इंडिजिनस liquid कूल्ड या जो direct contact liquid cooling loop है उसके ऊपर भी काम uh, कर चुका है, वो 360 वॉट का एक liquid cooling डेवलप कर रहे हैं। कौन सा बेटर है वो डिपेंड करेगा आपकी यूज के उसके ऊपर। काफी लोग यूट्यूब वीडियोस देख के ये मतलब सोच रखते हैं कि liquid cooling बेटर, वैसा नहीं होता है, आपकी यूज केस के ऊपर है क्या बेटर है। और हम पावर की बात ही कर रहे हैं, ये 360 वॉट है तो ओम जो है वो रेटेड है 280 से 320 वॉट, तो वो उसके लिए परफेक्ट होगा अगर यूज करते हैं तो, नहीं पता क्या करेंगे। इस कॉन्फ़िगरेशन में एक सीपीयू में जो टोटल परफॉर्मेंस होगा वो है 4.6 टेराफ्लॉप, यानी हर रैक में होगा करीब 10 टेराफ्लॉप्स का सीपीयू कंप्यूट। अब इसका कंपटीशन से बात करने से पहले मुझे पता है कमेंट में गेमर्स आएंगे जो बोलेंगे कि जीएस तुम्हारा सीपीयू अच्छा है 4.6 टेराफ्लॉप, पर ये हमारा एक्सबॉक्स सीरीज एक्स देखो ये 12 टेराफ्लॉप्स है। ये कंपैरिजन एक्सट्रीमली स्टूपिड है और मैं समझाता हूँ क्यों। टेराफ्लॉप्स मतलब क्या? T space space F L space O P space S. S हुआ सेकेंड्स, ओपी हुआ ऑपरेशंस, ऑपरेशंस पर सेकेंड। कभी कभी आप देखोगे टी फ्लॉप स्लैश एस लिखते हैं लोग, वो डिनोट करना चाहते हैं पर सेकेंड, पर वो अज्यूम्ड है, समझ में आ जाता है कि पर सेकेंड की बात कर रहे हैं। एफ एल हुआ फ्लोटिंग पॉइंट, यानी floating point operations per second. अगर आप प्रोग्रामर हो तो आप ये फ्लोट डबल ये सब वैल्यूज देखा होगा आपने, ये बेसिकली रिप्रेजेंट करते कितने बड़े नंबर्स होंगे, मैक्स वैल्यूज उनके बिट्स में वगैरह। फ्लोट वैल्यूज आप समझो जो भी डेसिमल पॉइंट हो, जैसे 1.1 2.3, पर बहुत बड़े नंबर्स, करोड़ों में, लाखों करोड़ों में बड़े नंबर्स, इन्हें मल्टीप्लाई करना और ऐड करना, डिवाइड करना, सब्ट्रैक्ट करना, इसलिए floating point operations per second, यानी कितने आप ऐसे फ्लोटिंग नंबर्स को मल्टीप्लाई कर सकते हो या डिवाइड कर सकते हो जो भी है। तो जब हम कहते हैं कि इस सीपीयू को वन टेराफ्लॉप है, मतलब वो एक ट्रिलियन वैसे ऑपरेशंस कर सकते हैं हर सेकंड। ये एब्सोल्युटली माइंड ब्लोइंग है। मुझे पता है कुछ लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, I am sorry, पर कैसे मैं इसे सिंप्लीफाई करूं, और जो लोग को समझा वो मतलब पूरे ही पागल होने वाले सोच के ही कितना इंसेन है ये नंबर। तो प्रॉब्लम क्या होता है बताइए इस केस में, आप कितने कैलकुलेशंस कर सकते हो वो डिपेंड होता है ये फ्रीक्वेंसी के ऊपर। तो आपका अगर ज्यादा गीगाहर्ट्ज है आपके सीपीयू का तो वो बढ़ जाएगा, पर उससे भी ज्यादा इंपैक्ट तब पड़ता है जब आपके ज्यादा कोर्स है। और अगर आप ग्राफिक कार्ड कभी खरीदे हो या स्पेक्स लिस्ट ही देखे हो तो आपको पता है ग्राफिक कार्ड के नेचुरली बहुत ज्यादा कोर्स होते हैं। इनफैक्ट अगर आप आ, मतलब एक्सबॉक्स के साइट पे जाओ तो आप देखोगे कि यहाँ पे ट्वेल्व टेराफ्लॉप्स लिखा है बस जीपीयू के लिए। याद रखो हम कोर से कोर कंपेयर नहीं कर सकते, सीपीयू के कोर ज्यादा सिंगल थ्रेडेड ऑपरेशंस के लिए बने होते हैं, जीपीयूज वगैरह ज्यादा मल्टी थ्रेडेड के लिए। हर हर प्रोसेस मल्टी थ्रेड नहीं हो सकता, हर प्रोसेस पैरेलल नहीं हो सकता, याद रखो। तो हाँ, एक्सबॉक्स का कंपैरिजन कोई सेंस नहीं करता है बिल्कुल। और याद रखो हम टेराफ्लॉप, हम सीपीयू वर्सेस जीपीयू तो कंपेयर नहीं कर सकते, प्लस टेराफ्लॉप टू टेराफ्लॉप भी नहीं कंपेयर कर सकते, क्योंकि जैसे मैंने बोला ओम का जो 4.6 टेराफ्लॉप है वहां डीपी लिखा था, यानी डबल प्रिसीजन, यानी 64 बिट्स। सिमिलरली इसे FP64 कहते हैं। सिमिलरली FP32 और FP16 यानी छोटे नंबर्स के साथ भी कैलकुलेशंस के टेराफ्लॉप वैल्यूज होते हैं जो यूजुअली बड़े होते हैं। तो हम टेराफ्लॉप टू टेराफ्लॉप भी नहीं कंपेयर कर सकते स्पेसिफिक्स जाने बिना उस नंबर का। तो हाँ, जब ओम के साथ चार जीपीयूज कंबाइन होंगे तो एक रैक में बहुत ज्यादा टेराफ्लॉप्स होने वाले हैं। देखते हैं आगे जब आएगा वो। कंपटीशन की बात करते हैं। CDAC ने अपने ही डॉक्यूमेंट में कंपैरिजन किया फुजित्सु A64FX से, जो फुगाकू जो सुपर कंप्यूटर है जापान का उसमें यूज होता है। ये जब मैं वीडियो बना रहा हूँ दुनिया का सेकंड फास्टेस्ट कंप्यूटर है, वो भी आर्म बेस्ड सिमिलर कोर्स इस्तेमाल करता है। और आप इस कंपैरिजन में देख सकते हो, मतलब ओम जस्ट फ्लोर्स इट, मतलब क्या ही, मतलब बहुत ही बेटर है ये। पहले तो बेटर नोड पे है, ज्यादा कोर्स है, बहुत बहुत हायर फ्रीक्वेंसी पे है, टर्बो भी है इसमें, रैम मतलब आपके रैम पर कोर्स सेम है पर आपकी बैंडविड्थ ज्यादा है इस केस में, क्योंकि आप ज्यादा एच बी एम थ्री इस्तेमाल कर रहे हो instead of H B M two, आपके पास ज्यादा पी सी आई लेन्स है। तो स्पेक्स वाइज बहुत अच्छा। सिमिलरली उन्होंने एम्पियर और जो साइपल है उनके साथ भी कंपैरिजन करके दिखाया है। अब मुझे बताया काफी लोग का आर्ग्यूमेंट होगा कि जीएस तुम ऐसे चीजों के साथ कंपेयर कर रहे हो जो एग्जिस्ट करते हैं, ना कि हमारे जैसा जो मतलब इन प्रोसेस है। फेयर फेयर है आपका पॉइंट, मैं मैं डिसएग्री नहीं कर रहा उसका। एक और इंटरेस्टिंग फ्यूचर के साथ बात होगी वो है एनवीडिया का ग्रेस चिप, जो आर्म के नियोवर्स वी टू से बन रहा है। हमारा वी वन से है, हमारा थोड़ा ओल्ड है उनका। अगर आप देखो तो वन 44 cores है पर चिप, पर वो चिप इतना बड़ा है ना, वो मतलब दो सॉकेट से एक सॉकेट में डालने जैसा हुआ। आप देख रहे हो आपकी स्क्रीन के ऊपर। और मुझे मुझे डाउट है कि CDAC के पास भी एक्सेस होगा नियोवर्स वी टू का, तो शायद वो फ्यूचर पे ऑलरेडी काम शुरू किए होंगे, गारंटी नहीं है। पर अमेरिका का जो फ्रंटियर है वो आज का अकेला एक्सास्केल सिस्टम है। तो जब परमशम, प-, Param Shankh आएगा, आई फील वो एटलीस्ट टॉप टेन में तो जाना चाहिए, क्योंकि अभी स्लो डाउन हुआ है ये दुनिया supercomputing की। उससे पहले कि मैं एंड करूं, आपको ये रोड मैप का ये दिखाता हूँ, उनका स्लाइड CDAC का आप देख सकते हो। अगर हम करंट फेज में देखें तो वो RISC-V का जो ऑक्टा कोर प्रोसेसर है उसके आसपास काम स्टार्ट किए हैं। ओम टू के ऊपर भी जल्दी काम शुरू हो जाएगा और ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन के आसपास उनका एक्सपेक्टेशन है कि वो एक RISC-V based hundred plus core का सीपीयू बनाए। तो काफी इंटरेस्टिंग फ्यूचर है। अब जब Param Shankh आएगा शायद वो फर्स्ट ना हो, टॉप टेन में हो। बट आपको सैड थिंग क्या बताएं, इंडिया में ना हम किसी इंजीनियरिंग अचीवमेंट को रिकॉर्ड से लिंक करते हैं। मतलब जब तक वो वर्ल्ड का फर्स्ट या सेकंड ना हो तब तक उसे वैल्यू नहीं मिलती। ये इसलिए है क्योंकि जनरल पॉपुलेशन जो एवरेज आईक्यू पॉपुलेशन है और नॉलेज पॉपुलेशन है, उन्हें इंजीनियरिंग का नुआंस नहीं पता। और जब आप इंजीनियरिंग का नुआंस नहीं जानते हो तब आप ऐसे आर्बिट्रेरी चीजें जैसे रिकॉर्ड से भी उसे लिंक करने देखते हो उसकी सिग्निफिकेंस, जो बहुत मतलब बहुत ही ज्यादा सैड है। चंद्रयान थ्री लॉन्च होने वाला है, सब लोग का वही पड़ा है ट्विटर के ऊपर कि चंद्रयान थ्री वर्ल्ड का फर्स्ट बन जाए साउथ पोल में। अभी वो पहले तो साउथ पोल से दूर है, बट आप समझो कि लोग चंद्रयान थ्री के साइंस आउटपुट से ज्यादा उसका ये जो रिकॉर्ड है उससे ज्यादा इंटरेस्ट रख रहे हैं। तो बस एज ए नर्ड वो बहुत दुख, दुख देता है मुझे। अगर आप थोड़ा फाइनेंशियली केपेबल हो, आप चैनल को फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हो तो जरूर ज्वाइन बटन दबाओ, या Buy me a Coffee का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वो आप दबा सकते हो। वहां पे पर्क्स मिलेंगे। ईयरली वहां सस्ता है एक्चुअली, पर ईयरली लेना, बस ज्ञान की ग्रेवी सबसे बड़ी। Special thanks to Shikhar, Manoharan, Kartikeya Dewal, Butla Chaitanya, Jayam Sharma, Rohit Suvarna, Narayan Prasad, Pradeep Mohandas, Tanmay Deshpande, Nishant Kumar, Vishal Barot, Pallav Ranade, Hydrating, Krupal Patel, Chris Nair, Nishant Prajapati, Shaunak Perni, Nisarg Mankad और विवेक सिंह। Thank you.